जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टैंड BPSC में। एक थोड़ा सा अपडेट है मेरे पास और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझना है जो भी Btsc से संबंधित है उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, या खासकर आई इंजीनियर हैं जो बीटेक हैं, पॉलिटेक्निक किए हैं, आईटीआई वाले हैं, और जिन लोगों ने Btsc का एग्ज़ाम दिया है, जो एग्ज़ाम हुआ था जनवरी में इंस्ट्रक्टर पोस्ट के लिए, उसमें <clears throat> सभी को मालूम है क्या है, आज केस में सुनवाई है और केस का अपडेट भी फाइनल जो आ रहा है हम शाम को आपको बताने का प्रयास करेंगे, पाँच या छः के बीच में आ, कोशिश करेंगे पहले अपडेट देने के लिए। हालांकि जो उससे पहले जो हमारे पास अपडेट है उसको मुझे बताने का ज़रूरी है कि जो भी मेरे दोस्त, आपको मालूम है कि कोर्ट में, पटना हाई कोर्ट में ये गेस्ट गेस्ट वाले क्या किए हैं, जो सीटीआई हैं और जो फेल हो चुके हैं, जो सीबीटी क्वालिफाई नहीं किए हैं, वो केस किए हैं, तो उनका स्कोर कम है। जितना उनसे स्कोर मांगा गया था कि आपको इतने से इतने नंबर के बीच में क्या करना है, मंगाना है, तो आपको एलिजिबल माना जाएगा, अन्यथा आप पास नहीं हैं। तो वो लोग क्या हुआ है कि वो जो उनका स्कोर कम आया है, यानी फेल हो चुके हैं स्कोर कार्ड के मुताबिक जितना डिमांड किया गया था, उन लोगों ने कोर्ट में मैटर पहुंचा दिया, ठीक। और बात दो ही चीज़ें को हो रही है, एक सीटीआई और नॉन सीटीआई, और इसमें बहुत समझने वाली बात है, इसलिए कृपा कर पूरा वीडियो देखिएगा। देखिए जो नॉन सीटीआई वाले हैं तो उसका भी आप लेटर पढ़ेंगे तो उस लेटर में साफ चीज़ को इसको मेंशन किया है कि जो नॉन सीटीआई वाले हैं अगर वो सीबीटी पास हो गए हैं, आप नॉन सीटीआई हैं, आपने सीटीआई नहीं किया है, यानी आपको भी मालूम है कि बिहार में कोई सीटीआई कॉलेज नहीं है, और बहुत लोगों को मालूम भी नहीं था इंजीनियरिंग कंप्लीट करने के बाद, आईटीआई करने के बाद, पॉलिटेक्निक करने के बाद किसी को तो ये भी नहीं मालूम था कि भाई कुछ कोई सीटीआई भी होता है क्या। तो बाद में कोई गुरुजी हुए या कोई दोस्त कांटेक्ट में मिला तो उन लोगों के मुताबिक आपको मालूम चला कि हाँ सीटीआई भी जैसे टीचर ट्रेनिंग में होता है उसी तरह इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग भी ज़रूरी है। अगर आप सीबीटी क्वालिफाई क्वालिफाई हैं और आप नॉन सीटीआई हैं तो आपको जिस दिन से ज्वाइनिंग होगा उस दिन के अंदर आपको क्या करना होगा, तीन साल के अंदर सीटीआई करना अनिवार्य है। अगर आप तीन साल के अंदर सीटीआई नहीं करते हैं तो आपको बाहर कर दिया जाएगा दोस्तों, आपकी छुट्टी कर दी जाएगी। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। तो जो सीबीटी क्वालिफाई है उनको भी ज्वाइनिंग कराया जाएगा, ये क्लियर हो चुका है, ठीक। और आज भी इस चीज़ को क्लियर कर दिया जाएगा। हाई कोर्ट में जो बिहार के महाधिवक्ता पीके शाही हैं वो जज साहब के सामने अपना रिपोर्ट प्रस्तुत कर रहे हैं। बहस चलेगा ही थोड़े देर में, और जो भी होता अपडेट आता है हम शाम को अपडेट दे ही देंगे। तो इस चीज़ को समझ लीजिए, जो गेस्ट वाले हैं उनके भड़काऊ में नहीं आना है। गेस्ट वाले जो सीटीआई किए हैं वो लोग फेल हो चुका है सीबीटी, ठीक है, इसलिए जाकर वो लोग याचिका दर्ज किया, हमारा फंडामेंटल राइट है कि इसलिए ऐसा इन लोगों को नॉन सीटीआई वालों को बाहर कीजिए। लेकिन हाई कोर्ट तो इतना मूर्ख नहीं बैठा हुआ है, वो भी जानता है कि दुनिया में एग्जाम का क्या महत्व है। इससे पहले भी आपको मालूम है कि गजट तैयार हुआ 2024 में, वो संशोधन कर दिया कि अब जो भी परीक्षाएं होगी BPSC का वो सब मार्क सीबीटी पर होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पर होगा, यानी परीक्षाएं लिया जाएगा। यानी सब कोई कहीं ना कहीं परीक्षाओं का समर्थन कर रहा है। और इस चीज़ पर एक बहुत बड़ी अपडेट है, समझ लीजिए कि अब एग्ज़ाम जो नॉन सीटीआई हैं वो पास हैं, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। स्कोर आपका अच्छा आ रहा है, सीबीटी अब वहाँ पर मेंशन किया है क्वालिफाई है, तो समझ लीजिए यानी स्कोर अच्छा आ रहा है, इतना मानकर चलिए स्कोर आपका ठीक ठाक है तो आपको कोई नहीं हटाएगा। और जिस दिन ज्वाइनिंग होगा उस दिन के अंदर आपको अपना कहीं से भी बिहार से बाहर बहुत सारा कॉलेज है सीटीआई का, वहाँ से कर लेना है, ठीक है, वहाँ से के कर लेना है तीन साल के अंदर और नौकरी करना है बस। देखिए आज भी फैसला आएगा ही, हित में ही आएगा, जो भी है उनके हित में ही फैसला आएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बस बने रहेंगे स्टैंड BPSC के साथ, हम आपको अपडेट देंगे जल्दी जैसा सुनवाई होता है, जो लोग गए हैं वहाँ पर उनके मुताबिक अगर आता है कोई अपडेट तो ठीक होगा, ठीक है। तो चलिए टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखें और फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।